हे फ्रेंड्स, वेलकम। कैसे हैं आप सब? आज की रीडिंग है फायर साइंस के लिए Aries, Leo and Sagittarius. आप लोग सन, मून, राइजिंग किसी भी तरह से अगर फायर साइन से कनेक्टेड होते हैं तो ये रीडिंग आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है। इसमें हम चेक करेंगे आपके पर्सन की करंट एनर्जीज आपके लिए क्या हैं, वो क्या फील कर रहे हैं, क्या महसूस कर रहे हैं, आगे इस रिश्ते में क्या हो सकता है, कब तक हो सकता है, एंड मीनवाइल आप लोगों के लिए क्या गाइडेंस है। रीडिंग timeless है, टाइम की कोई लिमिट नहीं है, जब जी चाहे तभी देख सकते हैं, लेकिन जनरल है, कलेक्टिव है, तो जनरल की तरह ही देखिए, ओपन माइंड के साथ देखें, जितनी रेजोनेट करे उतनी रखें एंड बची हुई को जाने दें। So without much further ado let's get started and check कर रहे हैं हम कि आपके पर्सन की current feelings आपको लेकर क्या है। प्रॉपर एनर्जी एक्सचेंज करने के लिए फ्रेंड्स पर्सन को विजुलाइज करें एंड इस वीडियो को लाइक करें। प्लीज़ डिवाइन बताएं, एंजल्स बताएं, जिन लोगों का जोडियक साइन फायर साइन है, Aries, Leo and Sagittarius है, उनके पार्टनर्स प्रेजेंट में उनके लिए क्या सोच रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं। किंग ऑफ सोर्ड्स, पत्थर दिल सनम की एनर्जी है। इमोशंस बहुत हैं लेकिन छुपा रखे हैं, दबा रखे हैं, कुछ जाहिर नहीं करते, कुछ एक्सप्रेस नहीं करते, काफ़ी रूड बिहेव करते हैं, काफ़ी ज़्यादा ऐसा लगता है कि अपनी लाइफ पर फोकस करते हैं, जिसकी वजह से आपका दिल एक बार नहीं बार बार टूटता है। जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस की एनर्जी काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट है। बॉटम में है नाइट ऑफ वैंड्स। मन में इनके सेक्सुअल थॉट्स हैं आपके लिए, आपकी लाइफ में फटाफट से एंटर होना चाहते हैं, आपके साथ फिजिकल होना चाहते हैं, आपके साथ इंटीमेट होना चाहते हैं, लेकिन दिखाते ऐसे हैं कि जैसे ना तो इनके मन में इमोशंस हैं, ना ही इनके मन में अट्रैक्शंस हैं, सिर्फ इनका फोकस इनका करियर, इनकी फैमिली, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। एंड आपके साथ कैजुअली तो बहुत अच्छे से बात करते होंगे, लेकिन जब आप कोई सॉलिड बात करने के लिए इनसे बात करते हो, जैसे कि आपको मैरिज करनी है या फिर आपको रीयूनियन करना है, तो ये पर्सन ऐसे जताते हैं कि जैसे इनको कोई क्रेविंग नहीं है, इनकी कोई इच्छा नहीं है मैरिज एंड रीयूनियन की, इनकी प्रायोरिटी कुछ और है। लेकिन अंदर से तो ये पूरी तरह से पैशनेट हैं, अट्रैक्टेड हैं टुवर्ड्स यू, और दिखाते ऐसे हैं कि जैसे इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप इनकी लाइफ में हो चाहे ना हो। Aries, Leo, Sagittarius की एनर्जी भी आप में से कई लोगों के पर्सन के लिए प्रोमिनेंट हो सकती है।
मैं यहाँ पे ये भी फील कर पा रही हूँ कि आपके पर्सन को घुमा फिरा के बात करना पसंद नहीं है और ना ही घुमा फिरा के बात सुनना पसंद है। काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड पर्सन है और आप में से कई लोग पर्सन, कई लोग ऐसे पर्सन के साथ डील कर रहे हैं, या तो वो सेपरेटेड हैं, डाइवोर्सी हैं, या फिर कहीं से वो सेपरेशन चाहते हैं, जिन चीज़ों में ऑब्वियसली उनको टाइम लगेगा, या फिर वो समझते हैं कि समाज इस रिश्ते को येस नहीं बोलेगा, जिस वजह से वो आपको ये जताते नहीं हैं कि वो भी आपसे प्यार करते हैं या फिर आपकी तरफ अट्रैक्टेड हैं। सभी लोगों से सभी बातें रेजोनेट नहीं करेंगी, जो आपसे रेजोनेट करे उसे रखें एंड बचे हुए को जाने दें। टेम्परेंस की एनर्जी है, धैर्य की एनर्जी है, एंजल के ब्लेसिंग्स की एनर्जी है। आप और आपके पर्सन दोनों ही स्पिरिचुअल हैं, डिवाइन को मानते हैं। डिवाइन भी आप लोगों को प्रोटेक्ट कर रही है, ब्लेस कर रही है एंड डेफिनेटली आप दोनों के कनेक्शन में बैलेंस बनाने की कोशिश कर रही है। चाहे आप इस रिश्ते से मूव ऑन करना चाहें, चाहे आपके पर्सन मूव ऑन करना चाहें, रियलिटी ये है कि कोई भी मूव ऑन नहीं कर पा रहा है एंड सिचुएशन चाहे फेवरेबल हो चाहे ना हो, आप दोनों ही इस रिश्ते में स्टक हैं और आप दोनों ही इस कनेक्शन की ग्रोथ चाहते हैं। बॉटम में व्हील ऑफ फॉर्चून, आप दोनों का विश्वास है कि डेफिनेटली डेस्टिनी ने आपको मिलाया है और डेस्टिनी ही आपको एक करवाएगी। आप दोनों का बिलीव है कि वन डे आप दोनों एक ज़रूर होंगे, लेकिन आप दोनों को ही ये दिखाई दे रहा है कि अभी एकदम से कुछ नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि थर्ड पार्टी सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा सॉलिड है, प्रोमिनेंट है, कहीं से सेपरेशन लेना है या ऑलरेडी सेपरेटेड है, फैमिली रिश्ते को एक्सेप्ट नहीं कर रही है या फिर फादर एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। ऐसी वाइब्रेशंस काफ़ी ज़्यादा हैं जिसकी वजह से आप दोनों ही बहुत ज़्यादा परेशान हैं। आपके पर्सन भी परेशान हैं, लेकिन वो जताएंगे नहीं, वो दिखाएंगे नहीं। टेन ऑफ सोर्ड्स, आप लोगों के अपने ही आपके प्यार को नहीं समझ रहे हैं, आप लोगों के अपने ही आपके इमोशंस, आपकी भावनाओं को नहीं समझ रहे हैं। आपके पर्सन का असली चेहरा ये है कि थर्ड पार्टी सिचुएशन ने उनकी पूरी बॉडी पर तलवारें चला दी हैं, लेकिन स्टिल वो दिखाते ऐसे हैं कि जैसे वो बहुत सॉलिड हैं, बहुत बोल्ड हैं, कोई भी सिचुएशन उनको इफ़ेक्ट नहीं कर सकती और वो जैसे पत्थर के बने हैं। लेकिन रियलिटी ये है कि अंदर से वो टोटली टूट चुके हैं एंड उनको कुछ समझ नहीं आ रहा कि क्या करें या क्या ना करें। अपने ही लोग हैं जो इस कनेक्शन के खिलाफ हैं, उनके अगेंस्ट कैसे खड़ा किया हुआ जाए। गैरों के खिलाफ खड़ा होना आसान होता है, लेकिन अपनों के खिलाफ खड़ा होना उतना ही मुश्किल होता है। हो सकता है कि आपके पर्सन को पास्ट लाइफ में किसी ने धोखा दिया हो, कि-, किसी ने उनका दिल तोड़ा हो, ये भी एक रीज़न हो सकता है कि आपके कनेक्शन को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे, जबकि ये आपसे प्यार करते हैं। द डेविल, डेविल जी आ गए हैं, तो थर्ड पार्टी सिचुएशन बहुत ज़्यादा सॉलिड है। कुछ लोगों के पर्सन पर ब्लैक मैजिक हो सकता है, कुछ लोगों के पर्सन के अपने ट्रॉमास हो सकते हैं एंड कुछ लोगों के पर्सन की लाइफ में इतने डोमिनेंट लोग हैं कि वो उन्हें टोटली अपने अकॉर्डिंग चला रहे हैं और आप दोनों के प्यार को नहीं समझ रहे एंड उनको आपके अकॉर्डिंग डिसीज़न नहीं लेने दे रहे। और चेक करते हैं क्या कार्ड कहते हैं।
आपके पर्सन डेफिनेटली खुद को करियर में, काम में, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी में, अपने घर में, अपनी फैमिली में ऑक्यूपाई करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन स्टिल कोशिश करने के बाद भी उनके दिल और दिमाग में सिर्फ आप हैं। आपसे वो शो ऐसे करते हैं जैसे वो नाराज़ हैं, लेकिन अंदर से उन्हें पता है कि कहीं ना कहीं गलतियां उन्हीं की हैं, वही एक्शन नहीं ले पा रहे हैं, जिसकी वजह से ये कनेक्शन आगे नहीं बढ़ पा रहा। तो उनको खुद पर भी बहुत गुस्सा आ रहा है, खुद पे भी बहुत ज़्यादा वो फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं एंड उनको लगता है कि यार कब ये हो पाएगा कि उनमें इतनी हिम्मत आ पाएगी कि थर्ड पार्टी सिचुएशन के अगेंस्ट जाकर वो इस रिश्ते में न्याय कर पाएंगे। बॉटम में है पेज ऑफ वैंड्स। अगर आपको वेट है उनके कॉल टेक्स्ट मैसेज का और आप लोग हैं बहुत ही लेस कॉन्टैक्ट में या नो कॉन्टैक्ट में, तो डेफिनेटली आपके पर्सन आपको कॉल टेक्स्ट मैसेज करना चाहते हैं, आपकी तरफ एक्शन लेना चाहते हैं। नाइट्स की एनर्जी बार बार आ रही है। आप लोगों के कनेक्शन में in and out, on and off काफ़ी चलता है। कभी बहुत अच्छे से बात होती है, कभी नहीं होती है, कभी आपके पर्सन आपके लाइफ में आते हैं और कभी चले जाते हैं। लेकिन कुछ सॉलिड, कुछ सॉलिड जो आप डिज़र्व करते हो, कुछ लाइफ लॉन्ग का जो आप दोनों डिज़र्व करते हो, वो इस कनेक्शन में नहीं हो पा रहा है। One nineteen twenty eight ten seven sixteen twenty five three twelve twenty one thirty भी आप में से कई लोगों के लिए important dates and important numbers हो सकते हैं। अब मैं चेक कर रही हूँ कि आपके पर्सन नेक्स्ट एक्शन आपको लेकर क्या ले सकते हैं एंड कब तक ले सकते हैं। अगर रीडिंग रेजोनेट करी है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। Six of swords, five of cups, five of wands और बॉटम में है हमारा फोर ऑफ सोर्ड्स। आपके पर्सन ऐसा नहीं है कि एक्शन नहीं लेना चाहते, आपके पर्सन एक्शन लेना चाहते हैं, लेकिन इनको फैमिली के अगेंस्ट जाकर एक्शन लेना पड़ेगा, वो ये नहीं लेना चाहते। फाइव फाइव की एनर्जी है, हो सकता है इन दिनों आपको टेन टेन एंजल नंबर या फाइव फाइव एंजल नंबर बहुत ज़्यादा दिखते हो, जिसमें एंजल आपको बता रहे हैं कि टफ टाइम तो चल रहा है, लेकिन बहुत जल्दी ब्यूटीफुल चेंजेस भी आपकी लाइफ में आने वाले हैं। अगर आपके पर्सन के नेक्स्ट मूव की बात की जाए तो मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि नेक्स्ट मूव एक ही तरीके से हो सकता है कि ये फैमिली के अगेंस्ट जाकर आपके साथ रिकन्सिलेशन, रीयूनियन या सीक्रेटिव वे में रिश्ता रखें या फिर मैरिज कर लें, कोर्ट मैरिज कर लें। तो आप में से बहुत सारे लोगों को, लोगों के पर्सन्स को सॉरी, ये रियलाइज़ हो चुका है कि अगर इस रिश्ते में उनको ग्रोथ चाहिए तो उनको फैमिली के अगेंस्ट जाकर आपसे कोर्ट मैरिज करनी होगी, कहीं दूर आपके साथ जाकर सेटल डाउन होना होगा। लेकिन स्टिल अभी ये चाह रहे हैं कि अगर फैमिली मान जाए तो सोने पर सुहागा हो जाए।
आप में से कुछ लोगों के पर्सन फैमिली के अगेंस्ट जाकर एक्शन तो लेना चाह रहे हैं, लेकिन स्टिल अगर सोच रहे हैं फैमिली मान जाए तो सोने पर सुहागा हो जाए, कहीं ना कहीं डिप्रेशन में है, आपको मिस कर रहे हैं, फैमिली से बात करते हैं तो आर्ग्यूमेंट्स हो जाते हैं, लड़ाई झगड़े हो जाते हैं, और हो सकता है जब आप उनसे बात करते हो तो वही फ्रस्ट्रेशन वो आप आप पर निकाल देते हो और आप दोनों का लड़ाई झगड़ा हो जाता हो। अंदर से आपके पर्सन बहुत ही परेशान हैं, रातों को उनको नींद नहीं आती है, सो नहीं पाते हैं, पूरी पूरी रात आप दोनों के कनेक्शन के लिए, इसके इम्प्रूवमेंट के लिए प्रे करते रहते हैं, फैमिली को मनाने की कोशिश करते रहते हैं, फैमिली मान नहीं रही है, फैमिली टोटली अगेंस्ट है इस कनेक्शन के। तो फ्रेंड्स, अगर नेक्स्ट मूव की बात की जाए तो विद इन अ मंथ आप में से कई लोगों का इनके साथ रिकन्सिलेशन हो सकता है, आपको आपके पर्सन कांटेक्ट कर सकते हैं और आप में से कुछ लोगों के पर्सन विद इन अ मंथ आपके साथ सीक्रेट रिलेशनशिप रख सकते हैं, कोर्ट मैरिज कर सकते हैं, लेकिन सबके लिए नहीं है ये। मैसेज, कॉल, टेक्स्ट रिकन्सिलेशन तो बहुत सारे लोगों को रिसीव हो सकता है, लेकिन फैमिली के अगेंस्ट जाकर कोर्ट मैरिज करने की वाइब्रेशन कुछ लोगों के लिए आ रही है। अगर आपकी कोर्ट मैरिज हो या आपका रिकन्सिलेशन हो या आपके पर्सन आपको कुछ ही घंटों में, कुछ ही दिनों में कॉल, टेक्स्ट मैसेज करके रिकन्सिलाइल रिकनसाइल करें तो डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, क्योंकि उससे बहुत लोगों को मोटिवेशन मिलती है। अभी के लिए इतना ही। अब मैं चेक करूंगी फाइनली कि आप लोगों के लिए क्या गाइडेंस है। कनेक्शन में बहुत ज़्यादा मुश्किलें हैं, धैर्य रखते रखते आप भी थक चुके हो, आपके पर्सन भी थक चुके हैं। देखते हैं कि ऐसे में आपके लिए क्या गाइडेंस है। ऐसे में आपके लिए गाइडेंस है और गाइडेंस का ही कार्ड आया है कि आप डेफिनेटली किसी स्पिरिचुअल वर्कर की, किसी tarot रीडर की, किसी मोटिवेशनल स्पीकर की, किसी काउंसलर की या अपने घर में किसी बड़े की जिसको आपके कनेक्शन के बारे में पता है, उसकी सलाह और गाइडेंस ज़रूर लें। अपनी इंट्यूशन को सुने और उनको फॉलो करें, दो राहों में कंफ्यूज ना रहें। एंड डेफिनेटली जो सिचुएशन जैसी है उसको वैसे ही एक्सेप्ट करें और अपनी लाइफ में ज़्यादा निराश ना हो, क्योंकि फाइव फाइव की एनर्जी है, टेन की एनर्जी है। अपने पर्सन को भी अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें। फाइनली चीज़ें चेंज हो रही हैं और जब भी चेंजेस आते हैं तो वो पेन के बाद ही आते हैं। कहते हैं नो गेन विदाउट पेन, तो डेफिनेटली आपके लाइफ में आगे गेन तो है, लेकिन अभी आपको पेन थोड़ा सा और झेलना पड़ सकता है। ये थी फ्रेंड्स आप लोगों के लिए reading. Thank you so much for watching. May God bless you. Take care.